Hello friends, welcome to my YouTube channel Therapeutic Nutrition. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एप्सम सॉल्ट के बारे में। एप्सम नमक क्या होता है, इसके क्या यूजेज होते हैं और इसका उपयोग किस तरह से करना चाहिए। एप्सम नमक का उपयोग सैकड़ों वर्षों से दर्द निवारक के रूप में करते आ रहे हैं। सोडियम से बने टेबल सॉल्ट के विपरीत एप्सम नमक मैग्नीशियम सल्फेट से बना होता है। एप्सम सॉल्ट में मौजूद मैग्नीशियम त्वचा के माध्यम से अवशोषित होता है, जो सूजन से निपटने में मदद करता है। यह उन लोगों के लिए विशेष रूप से सहायक हो सकता है जो पैरों में दर्द का अनुभव करते हैं। पैरों को एप्सम सॉल्ट के पानी में भिगाने से सूजन और मांसपेशियों की ऐंठन को कम करने में मदद मिलती है। साथ ही शरीर से विषाक्त पदार्थों को निकालने में भी मदद मिलती है। गर्म पानी में एप्सम सॉल्ट डालकर उसमें पैरों को भिगाने से गठिया के दर्द और सूजन से तो आराम मिलता ही है, साथ ही पैरों के इन्फेक्शन और उससे आने वाली दुर्गंध को भी दूर किया जा सकता है। अक्सर लोग सेहतमंद रहने के लिए घरेलू उपायों का सहारा लेते हैं और इन्हीं में से एक है अरंडी का तेल और इसका पत्ता। अगर आपको पैरों में दर्द है तो आप अरंडी के पत्तों और इसके तेल का उपयोग भी कर सकते हैं। पैरों के दर्द को दूर करने के लिए अरंडी का तेल एक रामबाण इलाज है। इसे कैस्टर ऑयल के नाम से भी जाना जाता है। इसमें कई औषधीय गुण होते हैं। आप इस तेल से पैरों की मालिश भी कर सकते हैं। इसका पेड़ आसानी से मिल जाता है। इसके पत्तों को तोड़कर इन्हें अच्छे से धो लें और इसका पेस्ट बनाकर कढ़ाई में गर्म करें। साथ ही इसमें दो चम्मच एप्सम सॉल्ट मिलाएं। हल्का ठंडा होने पर इसे दर्द वाली जगह पर रखकर कपड़े या फिर पट्टी से बांध लें। इससे कुछ ही मिनटों में दर्द में आराम मिलता है। एप्सम सॉल्ट में मैग्नीशियम होता है जो कि दर्द और सूजन को कम करने में मदद करता है। मैग्नीशियम की कमी से वाटर रिटेंशन और सूजन हो सकती है, इसलिए अपने आहार में भी मैग्नीशियम युक्त खाद्य पदार्थों को शामिल करना चाहिए, जिससे सूजन को कम करने में मदद मिल सकती है। आप अपने आहार में बादाम, काजू, मूंगफली, अलसी के बीज, कद्दू के बीज, बीन्स, किनोवा, दूध, दही, हरी पत्तेदार सब्जियां और डार्क चॉकलेट को शामिल कर सकते हैं। पानी में एप्सम सॉल्ट डालकर नहाने से यह शरीर की जकड़न और दर्द को कम करने में मदद करता है। रूमेटॉइड आर्थराइटिस, ल्यूपस, गाउट और सोरियाटिक आर्थराइटिस जैसी कई कंडीशंस में यह सूजन को कम करने में काफ़ी मदद करता है। एप्सम सॉल्ट के पानी से नहाने से तनाव काफ़ी हद तक कम हो सकता है। एक शोध के दौरान इससे स्ट्रेस ही नहीं बल्कि मांसपेशियों में होने वाले दर्द, डिप्रेशन और एंजाइटी में भी कमी पाई गई है। हफ्ते में दो से तीन बार एप्सम सॉल्ट के पानी से नहाया जा सकता है। इससे स्ट्रेस काफ़ी हद तक कम हो जाता है। पानी में एप्सम सॉल्ट डालकर नहाने से यह सीरोटोनिन और एड्रेनलिन के सिक्रीशन को बढ़ाता है, जिसकी वजह से बॉडी रिलैक्स हो जाती है और तनाव कम करने में मदद मिलती है।
नियमित रूप से एप्सम सॉल्ट के पानी से नहाने से हमारी धमनियों को सख्त होने और रक्त के थक्के बनने से रोका जा सकता है। यह दिल के दौरे सहित हृदय संबंधी कई बीमारियों की रोकथाम में बहुत ही फायदेमंद होता है। यह पैर के नाखून में होने वाले फंगल इन्फेक्शन और स्वेलिंग के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है। यह फंगल इन्फेक्शन के कारण होने वाली सूजन और दर्द को कम कर सकता है। गर्म पानी में एप्सम सॉल्ट डालकर इसमें पैर को 30 मिनट तक डालकर रखें। इससे त्वचा हाइड्रेट रहती है और पैरों की स्वेलिंग और दर्द से भी आराम मिल जाता है। यह नर्व्स और मांसपेशियों के फंक्शंस में सुधार करता है। मैग्नीशियम और सल्फर दोनों ही हमारे शरीर में इलेक्ट्रोलाइट्स और कैल्शियम के उपयोग को नियंत्रित करते हैं और इस तरह नर्व्स और मांसपेशियों के फंक्शंस को बेहतर बनाने में मदद करते हैं। इस पानी से नहाने के बाद आप ऊर्जावान और चुस्त महसूस करेंगे। यह शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। एप्सम नमक में सल्फर होता है, जो हमारे शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालता है। 10 मिनट तक एप्सम सोक शरीर में जमा हुए लगभग 20 प्रतिशत विषाक्त पदार्थों से छुटकारा दिला सकता है। इसका उपयोग करने से पैरों की दुर्गंध से भी छुटकारा मिलता है। कई ब्यूटी सैलून पेडिक्योर रूटीन के लिए एप्सम नमक का उपयोग करते हैं। एप्सम नमक मिले गर्म पानी में पैरों को भिगाना athlete foot, bacterial, fungal infection, पैरों की दुर्गंध और डेड स्किन्स को साफ करने में काफ़ी प्रभावी है। यह गठिया के दर्द में भी राहत दिलाता है। अपने एंटी इन्फ्लेमेटरी और एनाल्जेसिक गुणों के कारण एप्सम नमक गठिया के उपचार में बहुत ही प्रभावी है। एक बाल्टी गर्म पानी में मुट्ठी भर एप्सम नमक मिलाएं और शरीर के प्रभावित हिस्से को इसमें डुबाकर रखें। इससे गठिया के दर्द में काफ़ी आराम मिलता है। एप्सम सॉल्ट को यूज़ करने के लिए 20 लीटर पानी में दो चम्मच एप्सम सॉल्ट डाल सकते हैं। पानी में एप्सम सॉल्ट डालकर नहाने से स्किन हेल्दी रहती है। यह डेड स्किन को एक्सफोलिएट करने में मदद करता है, साथ ही स्किन के पोर को क्लीन करता है और स्किन के टेक्सचर में सुधार करता है। यह एक्जिमा, सोरियासिस और पिंपल जैसी conditions को ठीक करने में भी मदद करता है। आइए जानते हैं एप्सम सॉल्ट को कैसे इस्तेमाल करना चाहिए। एप्सम सॉल्ट का इस्तेमाल करना बहुत ही आसान है। सबसे पहले टब में बिना सेंट वाला एप्सम सॉल्ट डालें। अब हल्का गर्म पानी डालें। इसे 15 मिनट के लिए भिगा दें। इसके बाद लगभग आधे घंटे के लिए इस पानी में लेट जाएं। एप्सम सॉल्ट से नहाने से शरीर में मैग्नीशियम का लेवल बढ़ने लगता है। मैग्नीशियम शरीर के सभी एंजाइम्स को एक्टिवेट करने में मदद करता है। शरीर के सभी मुख्य अंगों को मैग्नीशियम की ज़रूरत होती है। यह ब्रेन से सेरोटोनिन की मात्रा बढ़ाता है, जिससे बेहतर महसूस होता है। यह यूटेरस को रिलैक्स करता है और क्रैम्प्स बढ़ाने वाले प्रोस्टाग्लैंडिन्स को कम करता है, जिससे पीरियड के दर्द से भी छुटकारा मिलता है। एप्सम सॉल्ट में मौजूद सल्फेट शरीर को डिटॉक्सिफाई करने में मदद करता है। यह न्यूट्रिएंट्स को सोखने में मदद करता है और टॉक्सिन्स को शरीर से फ्लश करता है। इस तरह से यह शरीर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है। यह शरीर में एड्रेनलिन के लेवल को बढ़ाता है, जिससे मूड बेहतर होता है।
यह शरीर की इम्यूनिटी बढ़ाता है। किसी सर्जरी के कुछ दिनों बाद एप्सम सॉल्ट से नहाने से हीलिंग बेहतर होती है। यह स्प्रेन और सूजन से राहत दिलाता है। यह सर्दी और खांसी के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। यूकेलिप्टस तेल के साथ मिलाकर नहाने से इसके फ़ायदे दुगने हो जाते हैं। यह ब्लड सर्कुलेशन बेहतर बनाता है, जिससे दर्द से छुटकारा मिलता है। यह ग्लूटामेट को संतुलित करता है, इससे बेहतर नींद आती है। यह मांसपेशियों के तनाव को कम करता है और सेंट्रल नर्वस सिस्टम को रिलैक्स करता है। फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो। आपको आज के वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए और वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.